प्रणाम भोजपुरिया जहान, प्लैनेट भोजपुरी में राउर स्वागत्बा, भोजपुरी दुनिया से जुरल सब खबर सबसे पहले पावे खातिर, चैनल के सब्सक्राइब करी जा और घंटी के बटन दबाई जा लोग हलो, नमस्कार, इस वक्त मैं हूँ पटना में और पटना का यह आप सुन्दर दृष्ट देख रहे हैं, यह थे मोस्ट ओल्डिस्ट होटल, जिसका रिवाल्विंग रेस्टुएंट था, गांधी मैदान, यह अधूर्ट पटना, इसको बलते हैं पावन करती है, नालंदा युनिवर्सिटी से लेके चानक्ते से लेके ग्वाटम बुठ, सीटा मनी, सीटा में, इतिहास है, बहुत बड़ा इतिहास है, सारे आईएस अप, आईएस ओफिसल्स, संकी दरुगा लगरी समस्त, बिहार, जारखंड में, बहुत आशिरवाद मिला सबका, बहु मुहीम है बलातकार के खिलास, मुहीम है कि गुच्पुरी में भी मुद्दा और ज्वलंद सबजेक्ट, तो कि बिहार, युपी, जारखंड में बहुत सारी कहानिया है, उस मिट्टी में इतनी सारी कहानिया छीपी हैं, तो मुझे एस एप रिडूसर भी बहुत मज़ा आय एक फिल्म करके, और छे हजार किलो मिटर हम दोगोंने बायरोग, फिल्म का डियालोग है कि एक देश, हिंदुस्तान, देवी देवताओं की धर्ती, रिशी मुनियों की धर्ती, लेकि कुछ दरिंदे, कुछ वहशी दरिंदे अपने हवस से इसे बतनाम करना चाहते हैं, औ यह मेरी अब बोच्पूरी में कंदा सौंग ना, कुछ आलबम के गानों से वह बोच्पूरी सिम्रमा नहीं है, जो आप लोग कभी सुनते हैं, और अब सब लोग जाग गए हैं, बोच्पूरी इंडस्टी में भी, और सब लोग अच्छी फिल्में बना ला है, आपको पहले रंगमंश को जोईन करना है, पहले इसको थोड़ा सीखना है, एक छात्र बनना है, सिनमा का, और यह दिवांगी मांगता है, चोईश घंटा, दिवांगी मांगता है, कितना लुग जन बिहारी वाडन, लोगन के कितना बढ़िहा लगत हुई पटना के ही मारत देखके, the famous hotel, the oldest, I think this is the first hotel, जिसका revolving restaurant रहा, यहां पर, कितना अच्छा लगत हुई, सब लोगन के, I know, because I wish for the whole world में मुझे देखना है, बारे बबलु सोनी, हरा रमादर, बबलु सोनी बगले में खड़े हैं, और जितनी भी मीडिया हैं, सबको थांक्य बोलुग, आप लो वो पुरा अवाम, वो पुरी जंता बिहार की, जो उमर पड़ी थी सड़क पर आगे, उन सब के पढ़ाम हम कर अब, फिल्म में music है, इस फिल्म में action है, इसमें intensity है, इसमें shocks है, इसमें suspense भी है, और इसमें एक message भी है, कि कैसे एक दरोगा सनक जाता है, किस लेवल पर उसको हम लोग ले आते हैं, तो, because बहुत बार कानून की books के वज़े से, law की books की वज़े से, बहुत सारे police officers के हाथ बंद भी जाते हैं, because they have to, even they have the rules to follow, तो, ऐसा कुछ है thoughts sense में, बट हम लोग का बहुत बड़ा योगदान रहेगा, अगर हम लोग इस समाज से सबसे बड़े कलंग, जो cancer से भी बत्तर है बलाकार, इसको निकालने में हम समाज को खड़ा होना होगा, तरहीं आप school के बाहर, college के बाहर किसी को छेड़ते भी देख करवाएं, ताकि उसकी छेड़ खानी आगे जाके गंदा रूप ना ले, तो वहां या वेरेवर, गाह, दिहाद, खलियान, शहर, डिस्को, पाब, रेल, थ्वेन, बास, वेरेवर यू से अनिवड़ी टीजिंग, टाचिंग अ वोमन, उसके मन के, उसके कंसेंट के बगार, वहां पर एक वेकप कॉलिक घंकी जगा देनी, and stop that man, stop that whoever is, उसको वहां रोकना है, क्योंकि वहां से उसके पाप की शिरुआत को अंकुष देना बहुत ज़रूरी है, ताकि उसके जानवर ना बन जा है, तो कॉप्स के पास, उसके पुलीस के पास तुरंट ले जाना चीए पुलीस वीट करती है, आज हमारा देश, हमारा कानून सक्त हो गया है, बलातकार को जो फिछले महिने अपने मध्यो प्रदेश में देखा होगा है, कि तुरंट बलातकारियों को, एक महिने में फास ट्रैक कोर्ट में, एफांसी की सजा दी, तो तन्यवाद मैं सुप्रीम क पूर्ट को माननी, पूर्ट को घन्यवाद देता हूं, सरकार को, भारत सरकार को, इतनी स्ट्रॉंग सक्त कदम हो गया है, बलातकार मुखिन के, हम सब मिलके इस देश को एक बलातकार मुक्त देश बनाने का प्रयास करें, जानवरों से बचा हैं अपनी बेटियों को, जो चेहरा पहन के घूम रहे हैं, तो ऐसे लोगों से हमारी बेटियों की रक्षा हम लोगों को करनी है, उसके लिए पूरे देश को जागना होगा, यही रिक्वेस्ट है मेरी, घन्यवाद, अब मैं चलता हूं, बिकॉस आप मोर इंटेव्यूस तो गो, कुछ रेडियो पे ज फूरे तो जी रिटियू जैन तो बूरे देटियों की रचव वान तींटेव इंटरी में जितने वीडियो में आई राज मार पांड़े जी एंट यही रिवरीबड़ी तो तो अन्या एवरीवान, क्गोरा, अंज़आवैंड एवरीवान, होएवर रशारा, अमरपाली, ह प्लैनेट भोजपुरी प्लैनेट भोजपुरी